सब्सक्राइब और चैनल और प्लीज हिट दे बैल आइकन सो यू नेवर मिस अपडेट फॉम टॉप नियूज सस्पेंस और थीलर से बरा सो इश्क में मर जावा में हर रोज यूर्थ को कुछ ना कुछ नया देखने को मिलता रहता है कभी तारा की कोई नई चाल देखने को मिलती है तो कभी दीप की और इन सब की बीच पिस जाती है विचारी आरोही जी हाँ आरोही अपनी भावी को लेकर काफी परिशान है इतना ही नहीं अपनी भावी के लिए वो सब कुछ करने को तयार है इसके पहले आपको ये भी बता दे कि आरोही तारा बनकर रोमा के बेटी इसलिए बनी है क्योंकि वो अपनी भावी को तारा के कैस से छुड़वाना चाती है लेकिन ये तो आप जानते ही हैं कि तारा एक बहुत शातर दमाग इंसान है और किसी भी कीमत पर भावी का पता नहीं बताती इसके अलावाद तारा दीप के सामने ये शर्त भी रख चुकी है कि अगर वो उसे जेल से रहा करवा दे तो भावी का पता बता देगी लेकिन हर बार वो कोई नहीं चाल चल देती है जिससे भावी का पता नहीं चल पाता लेकिन एक लीडिंग वेबसाइट से जानकारे मिली है कि बहुत जल्दी तारा एक और नहीं चाल चलेगी जिसमें वो दीप और आरोहिका कर देगी पढ़दा फास जी हाँ, खबरे मिली हैं कि इस बार तारा खुद को रोमा के सामने तारा साबित कर देगी और सब के सामने दीप और आरोहिका को ला देगी क्योंकि तारा के हाथ लब चुकी है असली DNA रूपोर्ट फिलाल के लिए इतना ही, ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल टॉप न्यूज जस्ट फा यू टॉप न्यूज तो शाथ टुपो प्र मोर दीटेल सब्सक्राइब आर चैनल and please hit the bell icon so you never miss update from top news